हेलो दोस्तों आप सबी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्तिक स्वागत दोस्तों आज हम आपको बताएंगे बूल कर भी इन बिमारियों में आम का सेवन ना करें बढ़ना आपकी परशानी बढ़ सकती है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं गर्मियों में रिसीले आम का मोसम होता है विटामिन और आइरन से बरपूर आम बला किसे पसंद नहीं होता आम के फाइदों के बारे में अगर आप गिनना शुरू करोगे तो आपको दिन से रात लग जाएगी मीठे रिसीले आम का नाम सुनते ही मूँ में पानी आ जाता है आम सब फलो में सबसे स्वादिष्ट होता है तबी इसे फलो का राजा कहते हैं मगर क्या आप जानते हैं कि आम के ज़्यादा सेवन से शरीर को कई परकार के नुकसान भी हो सकते हैं आईए जानते हैं आम का सेवन किन किन लोगों को नहीं करना चाहिए जिन लोगों का पेट खराब हो जाता है उन्हें आम का सेवन नहीं करना चाहिए इसे खाने से साइनस की दिक्कश शुरू हो जाती है मोटापे से परिशान लोगों को आम का सेवन काफी सोर समझ करना चाहिए क्योंकि इसमें खूब कैलरीज पाई जाती है जिससे शरीर का वजन बढ़ने लगता है मदुमे रोगियों के लिए ज़्यादा आम का सेवन नुकसान दे हो सकता है यह आपके बलर शुगर लेवल को बढ़ा सकता है यदि आपको साफ सुतरित वज़ा जाए तो आम को लिम्टिट मात्रा में खाए नहीं तो फोड़ी फुनसी और महासों की शकायत हो सकती है क्योंकि इसको खाने से शरीर में गर्मी पैदा होती है तो अगर आपको आम काना पसंद है तो इसके नुकसान को देखते हुए खुद पर थोड़ा खाबू रखें और सीमित मात्रा में इस फल का मजा लें तो दोस्तों ये था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कि किन बीमारियों में बूल कर भी आम नहीं खाना चाहिए उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए अगर आपको ये वीडियो फायदे में लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को जह से ज्यादा शेयर करके ज्यादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाए लाइक और कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुले केप शेरिंग और केप स्पोटिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और ने वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग